KRK और salman khan का जो केस था उसको लेकर आज कोर्ट में क्या हुआ है, इस बात को लेकर अब खुद जो है KRK ने पोस्ट किया है कि आज केस का क्या हुआ। तो KRK ने पोस्ट किया है कि court hearing is done, next date is seventh June, Vande Mataram, सत्यमेव जयते, जय हिंद। तो इस बात की जानकारी अब खुद उन्होंने दी है कि कोर्ट में जो आज केस था वो अब उस पर सुनवाई सात जून तक टल गई है। हालांकि इसको लेकर अभी SALMAN की ओर से कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आई कि जो केस हुआ था, हालांकि जो उन्होंने दायर की थी याचिका उसमें इस बात की अपील की थी कि इसकी जो हियरिंग है एएसएपी रखी जाए और आज जो है उस केस की हियरिंग थी। वहीं कल KRK ने कुछ इंटरव्यू दिए थे जिसमें उन्होंने ये बात साफ-साफ कही थी कि वो ढाई सौ पन्नों की जो है पिटीशन हमें भेजी गई है, जो नोटिस है वो ढाई सौ पन्ने का है और उसको पढ़ने के लिए थोड़ा समय जाएगा। जब उनसे पूछा गया कि आप कोर्ट में आपकी दलील क्या होगी तो उन्होंने यही कहा था कि मुझे तो वो पढ़ने का ही टाइम नहीं मिला। तो मुझे लगता है कि आज कोर्ट में यही जो है दलील KRK के वकील की ओर से दी गई होगी, क्योंकि KRK दुबई में है। उन्होंने ये बात साफ-साफ कही थी कि मेरे वकील जो है पेश होंगे, तो उन्होंने ये कहा था कि हम तो यही बोलेंगे कि ढाई सौ पन्नों का जो आपने नोटिस भेजा है उसको पढ़ने का पहले मौका तो दो। तो मुझे लगता है कि यही दलील देके थोड़ा और समय मांगा होगा। तो अब ये जो पूरी सुनवाई है सात जून तक टल गई है, इस बात की जानकारी खुद KRK ने दी है। कल उन्होंने एक वीडियो भी डाला था और उन्होंने कहा था कि कोर्ट में जाने से क्या होगा, क्या जज मुझे ये कहेगा कि मैं salman khan की फिल्मों को पांच स्टार दूं? ऐसा तो हो नहीं सकता, मैं जो सच है वही बोलूंगा। तो अब ये देखना होगा कि आज दलील के दौरान जो है किस तरह की दलीलें जो है KRK और SALMAN के वकील के बीच में हुई है। लेकिन फिलहाल सात जून को इस केस की सुनवाई है, इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं।